हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं हूं ज्ञानेंद्र सिंह सिब्बू आपका दोस्त, और आप देख रहे हैं अपना favourite channel A to Z concept. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किराना होलसेल स्टोर में कितनी मार्जिन हो सकती है। अगर किराना या जनरल स्टोर का होलसेल बिजनेस आप स्टार्ट करते हैं तो कितना कमा सकते हैं, क्योंकि पिछली वीडियो में मैंने बात किया था कि किराना जनरल स्टोर आप होलसेल में कितना इन्वेस्टमेंट करके स्टार्ट कर सकते हैं कम से कम में और ज़्यादा से ज़्यादा में, यानी कि शुरुआत में अगर आपके पास पैसे है कम है तो कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, कैसे रन कर सकते हैं, और अगर आपके पास ठीक ठाक अमाउंट है तो आप उसको कितना लगा के रन कर सकते हैं। कम से कम में ही मैंने बात करता हूं क्योंकि कम से कम में ही लगाना चाहिए बिजनेस की शुरुआत में। जब हमको बिजनेस का एक्सपीरियंस ना रहे तो हमें थोड़े से ही शुरुआत करना चाहिए, क्योंकि क्योंकि अगर बाय the way business नहीं चला या आप नहीं कर पाए या बिजनेस आपको अच्छा नहीं लगा या बिजनेस आपके लायक नहीं था तो नुकसान कम होगा। ठीक है दोस्तों, इस चीज़ को समझिएगा ताकि आप का जो पैसा है जो मेहनत से कमाया गया है वो आपके पास रहे। ठीक है, तो आज की वीडियो में बेसिकली बात करने वाले हैं कि होलसेल बिजनेस में कितनी मार्जिन हो सकती है, यानी कि इस तरीके का अगर आप बिजनेस स्टार्ट करने के लिए सोच रहे हैं तो कितना कमा सकते हैं। अगर ये जानने के लिए इस वीडियो को आए हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें दोस्तों। ठीक है, देखिए दोस्तों, होलसेल का बिजनेस बेसिकली कितनी कमाई हो सकती है ये डिपेंड करता है कि आपकी जगह और आपकी डेली की जो टर्नओवर है, यानी कितना आप सेल करते हैं। ठीक है, ये तो सभी लोग जानते हैं, नॉर्मल बात है। ठीक है कि इस सेल पे ही मार्जिन आपको निकल के आएगी। ठीक है, लेकिन दोस्तों अब सबसे बड़ी बात होती है कि मिनिमम कितना हो सकता है। तो एक अगर आउट ऑफ एरिया में आप रहते हैं जहाँ पे पॉपुलेशन कम है या आपकी बिक्री कम होती है, तो मान के चलिए अगर आप होलसेल का काम करते हैं तो यार मिनिमम दस हज़ार से बीस हज़ार तो मिनिमम आप बेच ही सकते हैं एक दिन में। ठीक है, दस हज़ार से बीस हज़ार का प्रोडक्ट आप आराम से बेच सकते हैं। ठीक है, अगर आप जनरल होलसेल पे आते हैं। ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर ब्रांड प्रोडक्ट बिकते हैं और ब्रांड प्रोडक्ट पे जो मार्जिन निकल के आती है दोस्तों वो निकल के आती है दो से तीन परसेंट। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच परसेंट, वैसे पाँच परसेंट ऑन एवरेज सभी प्रोडक्ट को अगर मिला दिया जाए ब्रांड, क्योंकि किसी किसी में छः और आठ परसेंट मार्जिन होती है और किसी किसी प्रोडक्ट में एक से दो परसेंट मार्जिन होती है। और वहीं अगर आप साथ ही साथ गुटखे भी रखते हैं, क्योंकि लोकल मार्केट में जो जनरल स्टोर या किराना का होलसेल हो वो गुटखा सिगरेट भी रखते हैं। ठीक है, तो अगर सबका एक तरीके से प्रॉफिट मिला दिया जाए तो पाँच परसेंट तो आपको बचता है। पाँच परसेंट मीन्स अगर आपने दस हज़ार का सेल किया तो पाँच सौ रुपये, बीस हज़ार का सेल किया तो एक हज़ार रुपये, और वहीं तीस हज़ार का सेल किया तो पंद्रह सौ रुपये, चालीस हज़ार का सेल किया तो दो हज़ार रुपये, पचास हज़ार का सेल किया तो पच्चीस सौ रुपये। कम से कम में इतना तो बचना ही बचना है। तो अब आप जब स्टार्ट करेंगे तो आपने अगर पहले महीने में पाँच लाख का बेचा या छः लाख का बेचा तो उसी अकॉर्डिंग आप पाँच परसेंट के हिसाब से प्रॉफिट निकाल सकते हैं अपनी। और प्रॉफिट कैसे निकलेगी, क्योंकि जो आप प्रोडक्ट परचेज करते हैं, जो भी प्रोडक्ट आप खरीदते हैं उस पर आप पाँच परसेंट रख के देखिए कि आपका क्या आ रहा है। जैसे कि मान लीजिए कोई भी प्रोडक्ट आपने एक रुपये खरीदा, उसे पाँच परसेंट रखा तो आपने देखा कि यार एक रुपये पाँच पैसे ये आ रहा है तो उतने में हम बेच रहे हैं कि नहीं। अगर उससे ज़्यादा बेच रहे हैं तो कोई वैसे आप ऑन एवरेज अगर देखा जाए तो पाँच परसेंट प्लस करके ही कोई प्रोडक्ट को आप बेचिएगा। किसी किसी प्रोडक्ट में दस दस पंद्रह पंद्रह परसेंट मार्जिन होती है, जबकि चॉकलेट की बात करें या वहीं मसाले की बात करें या वहीं मैगी की बात करें, लोकल नूडल्स की बात करें, ठीक है, इन सब पे मार्जिन पंद्रह से बीस परसेंट की होती है। तो ऑन एवरेज अगर बात किया जाए तो, तो इस मोटा तौर पे अगर बात किया जाए तो पाँच परसेंट आप मान के चल सकते हैं कि इतनी बचत आपको हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों बस यही इस वीडियो में बताना था, क्योंकि बहुत लोगों के क्वेश्चन थे, बहुत लोग जानना चाहते थे, और ये चीज़ तब मैं बता पा रहा हूँ जब इस बिज़नेस को मैं करता हूँ और बिज़नेस को बड़े स्केल पे करता हूँ और बहुत सारे नॉलेज हैं, अपने एक्सपीरियंस से सारी चीज़ें बता पा रहा हूँ उनके लिए जो लोग बिज़नेस को नए में अभी स्टार्ट करना चाहते हैं। अगर इस तरीके के बिजनेस स्टार्ट करने में कोई प्रॉब्लम आपको आ रही है या फिर कोई आपके सवाल हैं तो यार कमेंट करें, कमेंट बॉक्स खुला हुआ है आपके लिए, ठीक है। लिखें, अपनी पूरी बातें लिखें और हम उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे, क्योंकि अगर हम एक से दो लोगों की ज़िंदगी में थोड़ा बहुत भी आ, अगर आपके ज़िंदगी में ऐड ऑन कर दिए तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है, ठीक है दोस्तों। क्योंकि पैसे तो यार बहुत जगह से कमाया जा सकता है, बट लोगों का प्यार ये आ, बहुत मुश्किल से मिलता है, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर A to Z concept YouTube channel को आप फेसबुक, Instagram, Twitter पर फॉलो करना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।